दोस्तों Ponniyin Selvan day eight box office collection final prediction, आज के दिन ये अपने बॉक्स ऑफिस में कैसा कमाई कर रही है, सेकंड फ्राइडे है। वहीं इसके अलावा दोस्तों हम लोग विक्रम वेधा के कलेक्शन के ऊपर भी नज़र मारेंगे, डे एट में कितनी कमाई करती हुई दिखाई दे रही है। देखो भाई, एक बात तो गाइज यहाँ पे तय है, जो Ponniyin Selvan मूवी है उसको तो हिट का वर्डिक्ट मिल चुका है, लेकिन दोस्तों विक्रम वेधा कह सकते हैं कि अभी उस टैग को पाने के लिए बहुत पीछे है। हालांकि काफ़ी सारे जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उनको यकीन है कि ये मूवी धीरे धीरे ही सही लेकिन हिट हो जाएगी, लेकिन दोस्तों नहीं, यह बहुत दूर है। 175 करोड़ रुपए की मूवी है, 200 करोड़ रुपए इसको कमाना पड़ेगा तब जाके ये मूवी आ, कह सकते हैं कि हिट होगी। लेकिन दोस्तों एक बात यहाँ पे ये है कि 100 करोड़ का आंकड़ा तो दोस्तों इसने पार कर लिया। क्या हुई है इसकी अब तक की कमाई, उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों सबसे पहले विक्रम वेधा ऋतिक बाबू की मूवी का कलेक्शन कितना हो चुका है अब तक और यह आज कितना कमाएगी, आज के इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों इसने पहला हफ्ता अपना उठाया 58.57 करोड़ रुपए। अगर हम लोग कलेक्शन देखें तो डे वन 10.58 करोड़, डे टू 12.51 करोड़, डे थ्री 13.85 करोड़, डे फोर 5.39 करोड़, डे फाइव 5.77 करोड़ और डे सिक्स यानी कि दशहरा के दिन 7.21 करोड़ रुपए की इसने कमाई की। कल के दिन दोस्तों ये जो मूवी है 54% की कमाई इसकी गिर जाती है, 3.26 करोड़ रुपए ही ये अपने बॉक्स ऑफिस में कमाती है। पहला हफ्ता उठता है उठता है नेट में 58.57 करोड़, जगह इस 58.97 करोड़ रुपए। अगर दोस्तों हम लोग इसके कलेक्शन की बात करें कि पहला हफ्ता का वर्ल्ड वाइड क्या रहा, तो भाई साहब 96 करोड़ रुपए। जगह 96 करोड़ रुपए का फर्स्ट वीक का जो फिगर है वो सामने आया है। वही गाइज अगर हम लोग बात करें कि आज के दिन यानी कि सेकंड फ्राइडे के दिन ये कितना कमाती हुई दिखाई दे रही है, तो गाइज यहाँ पे आ, सबसे पहले एक बार नज़र मारते हैं कि ऑक्यूपेंसी इसकी कैसी है। देखो भाई राह बहुत मुश्किल है दोस्तों, इसको 200 करोड़ रुपए कमाना लग रहा है कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि कल से भी जो कमाई है और गिर गई है। आज की ऑक्यूपेंसी देखें, मॉर्निंग 7.67, आफ्टरनून 9.30 और इवनिंग 12.89%, यानी कि वही पुरानी कहानी ये दोहरा रही है जो बॉलीवुड के बड़े सुपरस्टार ने गाइस दोहराई थी। लाल सिंह चड्ढा ले लो आप लोग, बच्चन पांडे ले लो या फिर पृथ्वीराज, और भी बहुत सी मूवीज़ हैं। तो गाइज देखो मुंबई में इसके पास अभी आपको पता है गुड बाय रिलीज हो चुकी है, 437 शोज़ हैं, जबकि रिलीज हुई थी भाई लगभग 1000 शो में। दिल्ली एनसीआर 513 शोज़ हैं इसके दूसरे हफ्ते में, पुणे में एक सौ पैंसठ तो बेंगलुरु में 97, इस तरीके का। ज़्यादा गाइज यहाँ पे हम लोग टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे पे आते हैं, कितनी कमाई होगी। तो भाई साहब लगभग 2.60 करोड़, 2 करोड़ 60 लाख रुपए ये अपने ऑन डे यानी कि भाई साहब सेकंड फ्राइडे के दिन कमाती हुई दिखाई दे रही है। अगर ये दोस्तों इतना कमाती है तो इसकी कमाई इकसठ करोड़ रुपए हो जाएगी।
और दोस्तों आ, कितना भी कम कमाएगी तो दो, दोस्तों चार करोड़ तो मान ही लो कि चार करोड़ इसका होगा ही होगा वर्ल्ड वाइड मिला के, ओवरसीज मिला के, तो हंड्रेड करोड़। जी गाइस, इसने अपने आठ दिनों में सौ करोड़ का आंकड़ा as a world wide level में छू लिया है। मानना पड़ेगा भाई ओवरसीज में चाहने वाले हैं ऋतिक के। खैर गाइस, अभी आते हैं मुद्दे पे, Ponniyin Selvan की कहानी कहां तक पहुंची, आज के दिन ये कितना कमाएगी। देखो भाई, मेकर्स ने 300 करोड़ का दोस्तों पोस्टर साझा किया, लेकिन कमाई तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए आप लोग मान सकते हो है रही है, 337 करोड़ रुपए ऑफिशियल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन। लेकिन दोस्तों अगर बात करें दूसरे हफ्ते इसकी कैसी शुरुआत हो रही है, तो भाई साहब देखो कलेक्शन गिरेगा कल से भी गाइस, कलेक्शन आज इसका ज़्यादा गिरने वाला है। कितना गिरेगा अगर हम लोग ऑक्यूपेंसी दे, गाइस देखें तो इसकी मॉर्निंग शोज 28.93%, आफ्टरनून 42.98 और इवनिंग 53% की रही है। चेन्नई में दोस्तों इसकी इवनिंग की ऑक्यूपेंसी 61 चल रही है, 476 शोज, शोज में कोई गिरावट नहीं हुई कल से आज के बीच में। हाँ बस थोड़ा चालीस पचास शोज गिरे हैं। गाइस बात की जाए बेंगलुरु तो 224 शोज हैं, 21% की ऑक्यूपेंसी, मदुराई 45% की ऑक्यूपेंसी, कोयम्बटूर 74% की ऑक्यूपेंसी, पौंडीचेरी 83% की ऑक्यूपेंसी। अब यहाँ तेलुगु की देखते हैं, 13% मॉर्निंग, आफ्टरनून 16 यानी कि 16 और इवनिंग 20% की है। दोस्तों हैदराबाद में शोज है इसके पास 127, थोड़े से और गिर गए हैं। गाइस अगर बात की जाए हिंदी की ऑक्यूपेंसी कैसी है तो मॉर्निंग 7.77%, Vikram Vedha से भी ज़्यादा। गाइस बात की जाए आफ्टरनून 11.72, Vikram Vedha से भी ज़्यादा, इवनिंग 17.30। तो भाई हिंदी में यार चल गई, मुझे लग नहीं रहा था कि चलेगी, लेकिन फिर भी अच्छी कमाई कर ली, रिस्पेक्टफुल कमाई कर ली। भाई साहब तमिल की मूवी अगर हम लोग देखें कौन सी हिंदी में आके अच्छी कमाई की है, रोबोट 2.0, रोबोट और कौन सी मूवी है। तो गाइज विक्रम भी इतनी नहीं चली, बाकी आई वगैरह के बारे में मुझे कुछ पता नहीं है, लेकिन दोस्तों ये मूवी कह सकते हैं कि एक अच्छी कलेक्शन कर रही है। हालांकि कमाई कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, चौदह पंद्रह करोड़ है, लेकिन guys previous release Tamil movie से अच्छी है। मुंबई में इसके पास 77 शोज़ हैं, तो दिल्ली एनसीआर में 122 शोज़ है, मतलब शोज गाइज इसके गिर चुके हैं। मुद्दे पे आते हैं कि क्या होगी भाई इसकी आज की कमाई, यानी कि ये अपने बॉक्स ऑफिस में सेकंड फ्राइडे के दिन कितना कमा सकती है। तो दोस्तों 9.50 करोड़ ऑल लैंग्वेज, 9 करोड़ 50 लाख रुपए, ये मेरा प्रिडिक्शन है। मुझे लगता है कि गाइज हिंदी में एक बार फिर से कमाई करोड़ों में होगी, क्योंकि कल का रिवाइज्ड जो गाइज कलेक्शन आया है हिंदी का 1.10 करोड़, जबकि मैंने आपको प्रीवियस वाले वीडियो में बताया था Ponniyin Selvan वाले का कि 90 लाख रुपए की हुई है, लेकिन नहीं 1.10 करोड़ रुपए की कमाई हुई है। और दोस्तों तमिल की कमाई 10.05 करोड़ रुपए की थी जो रिवाइज कलेक्शन होकर सामने आया, यानी कि हिंदी में पकड़ अच्छी है, अभी भी करोड़ों में कमाई, लाखों में एक बार भी नहीं आया, आज भी ये एक करोड़ कमाएगी। आपका क्या कुछ है इस पर कहना, बताओ कमेंट में। और दोस्तों देखो इसने साढ़े नौ करोड़ रुपए मान के चलो नेट में कमा लिया, इसका ग्रॉस होता है अराउंड इलेवन करोड़ रुपए। ओवरसीज में दोस्तों कल साढ़े आठ करोड़ रुपए के फिगर आए, साढ़े आठ करोड़ डे सेवन में, और वीकेंड शुरू हो चुका है। मुझे लगता है कि दोस्तों आठ करोड़ ओवरसीज से भी आएंगे, यानी कि भाई यानी कि नाइनटीन करोड़ रुपए ऑन डे एट ये कमाने वाली है।
अगर ये इतना कमाती है तो भाई साहब समझ लो दोस्तों, अगर ये इतना कमाती है तो लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ के नज़दीकी है, थ्री फोर्टी सेवन होगा मेरे ख्याल से। आपका क्या कुछ कहना है बताओ इसमें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।